आजे मेहूल पंचाल जैमने चिला पंदर वर्ष मां पोतानी जातने उद्ध्योग सासिक तरीके नवी ओड़क खापी छे आजे तेओ पोतानी कंपनी मां 150 लोकोंने रोजगारी तो आपीज रहा छे परंतु साथे साथे तेमनी कंपनी मां बनावेला फिल्टर देश विदेशनी रिफाइनरी मां कावचा तेलमाथी ओईल अने डिजल वगेरे जुदू पाढ़वानी प्रक्रिया मां महत्वनी भूमी का भजवेशे गुजरात ना सफ़ल उद्योग साजीक नी भारत सरकारे सर्वश्रिष्ट उत्पादन निर्माण अने गुणवत्ता माटे नो एमी सैमी पुरुसकार माटे पसंगी करीशे मैंने केमिकल एंजिनेरिंग किया और एम बीए किया उसके बाद मैंने दो अजार दो में फिल्टर कंसेप्ट को एस्ताबलिश किया तब से लेके अब तक में हम लोग 75 से 80 कंट्रीज में हमारे प्रोड़क को एक्स्पोर्ट कर रहे हैं और हम लोग डॉमेस्टिक मार्केट में जितने भी मेजर पी एस यूज है उनको केटर कर रहे हैं आज कंपनी के पास राउंड साथ से आठ इंडस्रियल सर्टिफिकेशन है जो ग्लोबल रिक्वार्मेंट के हिसाब से डिजाइन किये जाते हैं जिसमें ASME है, CE मार्किंग है और ISO 9000, 14000, 18000 भी है मेहूल भाईये तेमनी कारकिर्दीनी शरुआत वर्ष बहजर बैमा करी हती कॉलेज माथी क्यामिकल एंजिनियरिंग नी डिग्री लईने बहराव्या त्यार बाद तेओ पोतानों कोई स्वतंत्र बिजनेस करवा मागता हता गुजरात मा अने केंद्र सरकारनी सुक्ष्मा लगू अने मध्यम उद्योग मा सरकारनी सारी नितियो औने जड़पी प्रक्रियानों लाब लईने आजे तेओ सफरताना शीखरे पहुचिया छे आजे तेमनी कंपनेनों टानोवर 65 करोडे पहुचियो छे तो 20,000 थी 2.50 करोड सुधी नी फिल्टर मशीनों तेओ बनावे छे तेथी तेओ उद्पा दन खर्च घटाडे छे परन्तु सारी क्वालिटी पन देओ बजार मा आपी रहा छे मेकिन इंडिया वाला जो फॉर्मेट है तो मेरे इसाब से MSME उसमें काफी अच्छे से कॉंट्रिब्यूट कर सकता है बिकॉज MSME के पास वो स्कील है वो स्कील ग्लोबल मार्केट में उनको एक अलग आइडिन्टी दे रही है हमें ये भी हमारे लिए सभवाग्य की बात है कि हम लोग इतने ज्यादा लोगों को हमारे साथ अकॉमोडेट कर पा रहे हैं उनके लिए हम लोग कुछ कर पा रहे हैं और मेरे हिसाब से अगर MSME हर एक यूनिट इसी मेंटालिटी के साथ अगर काम करेगा तो हम लोगों की एकोनोमी को बहुत अच्छे से फायदा होगा मेहल बही नो मानवो छे के जो MSME ने वधू तक मड़े तो देशनी अर्थव्यवस्था ने मजबूत करवा मा महत्वनी भूमी का भजवी शके दोर्दर्शन समाचार माटे जतीन भजवनो रिपोर्ट